Hello, good morning to everyone. देखिए आज फिर से हम लोग डिस्कस करने वाले हैं financial Accounting है, जिसमें topic का नेम है Non Trading Organization या Concern बोलेंगे हम लोग, जो B.Com prt 1 वाले के लिए है, ठीक ना। क्या समझे, आज जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो financial Accounting है, जिसमें topic के नेम है Non Trading Organizations या Concern, जो B.Com prt 1 वाले के लिए है। और जो मैंने कल तक लास्ट क्लास में मैंने सारी थ्योरी करवा दिया, इलस्ट्रेशन नंबर 1 भी मैंने करवा दिया, आज मैं 2 पे आ रहा हूँ। तो सबसे पहले जिनके पास क्वेश्चंस नहीं होंगे उनके लिए मैं फोटो सेंड कर दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को पढ़ने में आसानी होगी। तो 2 नंबर के आप लोग प्लीज़ फोटो ले लेंगे, स्क्रीनशॉट, ताकि स्टडीज़ करने में सुविधा होगी। तो चलिए हाँ मैं चल रहा हूँ क्वेश्चन की ओर। पहले मैं क्वेश्चन को रीड कर रहा हूँ। देखिए कहता है from the following information prepare income and expenditure account. हम लोग को बनानी है income and expenditure account. आपको income from subscription, salary paid, outstanding salary at the end of the year, printing and stationery, entrance fee, donation received है, ऑफिस एक्सपेंसेस, रेंट पेड है, मिसलेनियस एक्सपेंसेज है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग को बनाने के लिए बोला है income and expenditure accounting. मैंने लास्ट क्लासेस में मैंने बनवाया था receipt and payment account, उसमें अनपेड था, उसको मैंने नहीं लिया था। बट यहाँ पे income and expenditure account में जो अनपेड अमाउंट है उसको भी मैं कंसीडर करूँगा। क्यों? क्योंकि income and expenditure account हम लोग को एक्रूअल बेसिस पे बनाई जाती है, जबकि कैश जो receipt and payment account होती है उसे मैं कैश बेसिस पे बनाता हूँ। ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे। मैं आगे बढ़ रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं एक फॉर्मेट ड्रॉ करूँगा। ये है इलस्ट्रेशन नंबर 2 है। एक मैं छोटा सा फॉर्मेट ड्रॉ कर ले रहा हूँ ताकि समझने में किसी प्रकार को दिक्कतें ना हो।
ये हो गया, ये आपको हो गया। यहाँ पे मुझे लिखना है Income and expenditure account. यहाँ पे मैं लिखूंगा एक्सपेंस, एक्सपेंडिचर, जो भी एक खर्चे हैं वो अपने लोगों को लिखनी है। यहाँ पे मैं लिखूंगा इनकम, यहाँ पे मैं लिखूंगा अमाउंट, ठीक है। यहाँ पे भी मुझे अमाउंट लिखनी है, ठीक है। इस चीज़ को मैं यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो आप देखिए सबसे पहले मुझे एक्सपेंस लिखनी है टू साइड में, और बाई साइड में हम लोग को इनकम को लिखनी है, ठीक है। अब चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इनकम फ्रॉम subscription, ये इनकम है, बाई साइड में जाएगा, बाय इनकम फ्रॉम subscription, ये आपको अमाउंट है कितना है, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ये हो गया। फिर बाई में है, उसके बाद कहता है सैलरी पेड, तो ये तो एक्सपेंसेस हो गया अपने लोगों को, तो सैलरी को क्या करना है, टू साइड में लिखनी है, टू सैलरी पेड। यहाँ पे कितना दिया हुआ है, थर्टी थाउजेंड। तो एक चीज़ और देखेंगे, उसके नीचे लिखा outstanding salary at the end of the year, ठीक ना। तो करेंट ईयर का जो भी आउटस्टैंडिंग है उसको मैं ऐड कर दूंगा, ठीक है, ठीक ना। अगर नेक्स्ट ईयर का रहता प्रीवियस ईयर का तो उसे मैं लेस कर देता, ठीक ना। तो यहाँ पर ये जो थर्टी थाउजेंड है इसमें इसको अंदर में लिखूंगा और इसमें लिखूंगा ऐड आउटस्टैंडिंग सैलरी कितनी है अमाउंट, ये सिक्स थाउजेंड है, इसको मैं यहाँ पे लिख दूंगा और इसको ऐड करूँगा तो थर्टी सिक्स थाउजेंड हो गया। यहाँ तक क्लियर है। अब देखेंगे कहता है प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी है, Entrance fees है, तो ये तो एंट्रेंस इनकम होती है, तो मैं इसको इस साइड लिखूंगा Entrance fees कितना है, तो ट्वेंटी थाउजेंड है। उसके बाद है आपको Entrance fees के बाद printing and stationery four thousand five hundred, to printing and stationery है आपको forty five hundred, printing and stationery forty five hundred है। अब आगे आएंगे, Entrance fees हो गया, Donation रिसिप्ट है दस हज़ार, ये भी आपको इनकम होंगे क्योंकि Donation दान, तो इसको मैं लिखूंगा इस Donation कितना टेन थाउजेंड है, ये हो गया। हमेशा याद रखें, देखिए इसमें वही आइटम को लिखना है जो इनकम है, उसमें भी करेंट ईयर से रिलेटेड है, नेक्स्ट ईयर और प्रीवियस ईयर को नहीं लिखना है। इसमें लॉन्ग टर्म कोई एक्सपेंडिचर नहीं लिखना है, ना ही इनकम को लिखना है, ठीक ना। Entrance fees हो गया, Donation हो गया, ऑफिस एक्सपेंसेस और रेंट पेड और मिसलेनियस, तो यहाँ पे जाएगा टू ऑफिस एक्सपेंस, ये देखेंगे अमाउंट कितना दिया हुआ, ऑफिस एक्सपेंस है पंद्रह हज़ार छः सौ, मैं इसको यहाँ पे लिखूँगा पंद्रह हज़ार छः सौ। उसके बाद आपको रेंट पेड है तीस हज़ार, to rent paid thirty thousand. उसके बाद miscellaneous expense four thousand, to miscellaneous expense four thousand, ठीक ना। अब मैं क्या करने वाला हूँ, इस साइड को मैं ऐड करूँगा, जो बड़ा सा है उसको मैं ऐड करूँगा, क्योंकि दिखने से ही पता चल रहा है इस साइड बड़ा होंगे और इधर छोटा होंगे, तो जो भी बड़ा साइड होगा, ठीक ना, उस साइड को मैं ऐड कर लूँगा। तो ये हो जाएगा टू लाख फिफ्टी थाउजेंड होंगे, तो उतना ही इधर भी होनी चाहिए, टू लाख फिफ्टी। यहाँ पे लिखूंगा टू सरप्लस, जो बैलेंसिंग फिगर आएंगे सरप्लस, यानी कि ये हो गए आपको बैलेंसिंग फिगर, ये हो गया छत्तीस हज़ार और इसको ऐड कर दूंगा सोलह बीस, तो छत्तीस और बीस छप्पन हज़ार एक सौ, छप्पन तीस छियासी एक सौ, छियासी चार नब्बे हज़ार एक सौ। इसको लेस कीजिए कितना आएगा, नब्बे हज़ार एक सौ को मैं लेस जब करूँगा तो कितना आएगा, वो कैलकुलेटर से कीजिए तो एक लाख उनसठ हज़ार नौ सौ, यहाँ पे आएगा एक लाख उनसठ हज़ार नौ सौ बैलेंसिंग, यानी कि दो लाख पचास हज़ार में लोग लेस करना है नब्बे हज़ार एक सौ, ये आ गया दो लाख उनसठ हज़ार नौ सौ। ये क्वेश्चन हो गया डन, ठीक है। और आप लोग इसको नोट कर लीजिए अच्छे तरीके से।